जय हिंद दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारी इस ज्ञान की दुनिया में। दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे महाराज भरत के वंश के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों पुरुवंश के राजा दुष्यंत और उनकी पत्नी शकुन्तला के पुत्र भरत की गणना महाभारत में वर्णित 16 सर्वश्रेष्ठ राजाओं में होती है। मान्यता है कि इन्हीं के नाम पर इस देश का नाम भारतवर्ष पड़ा। इनका एक नाम सर्वदमन भी था, क्योंकि इन्होंने अपने बचपन में बड़े बड़े राक्षसों, दानवों और सिंहों का दमन किया था और अन्य समस्त वन्य और पर्वतीय पशुओं को भी सहज ही परास्त कर अपने अधीन कर लिया था। अपने जीवन काल में इन्होंने यमुना, सरस्वती तथा गंगा के तटों पर क्रमशः 100, 300 तथा 400 अश्वमेध यज्ञ किए थे। प्रवृत्ति से दानशील तथा वीर थे। राज्य पद मिलने पर भरत ने अपने राज्य का विस्तार किया। प्रतिष्ठान के स्थान पर हस्तिनापुर को राजधानी बनाया। सम्राट भरत ने पूरी दुनिया को कश्मीर के ध्रुव से कन्याकुमारी के तट तक जीत लिया था और महान चंद्रवंश को आगे बढ़ाया। दोस्तों इस राजा के नाम और गौरव से भारतवर्ष को भारतवर्ष या भारतखंड या भारत देश के नाम से पुकारा जाने लगा। भरत उनका नाम इसलिए रखा गया था क्योंकि उन्हें देवी सरस्वती और भगवान हयग्रीव का आशीर्वाद प्राप्त था। इसलिए भरत ने वैदिक युग से वैदिक अध्ययन विकसित किया। भरत का विवाह विदर्भराज की 3 कन्याओं से हुआ था, जिनसे उन्हें 9 पुत्रों की प्राप्ति हुई। अपने पुत्रों को देखकर भरत ने कहा, ये पुत्र मेरे अनुरूप नहीं है। अतः भरत के शाप से डरकर उन तीनों ने अपने अपने पुत्र का हनन कर दिया। महाभारत के अनुसार भरत ने बड़े बड़े यज्ञों का अनुष्ठान किया तथा महर्षि भारद्वाज की कृपा से भूमन्यु नामक पुत्र प्राप्त किया। दोस्तों आगे उनकी वंशावली बढ़ी और भूमन्यु के पुत्र हुए सुहोत्रा, सुहोत्रा के पुत्र हुए अजामिदा और अजामिदा के पुत्र हुए रिक्कशा, रिक्कशा का पुत्र हुए संवरणा और संवरणा के पुत्र हुए कुरु। दोस्तों ये वो कुरु नहीं है जिनके नाम पर कुरुवंश चला। इसके बाद कुरु के पुत्र हुए आसावन प्रथम और आसावन प्रथम के पुत्र हुए परीक्षित प्रथम, परीक्षित के पुत्र हुए जन्मे द्वितीय, जन्मे के पुत्र हुए धृतराष्ट्र प्रथम और धृतराष्ट्र के पुत्र हुए बृहदक्षत्र, बृहदक्षत्र के पुत्र हुए हस्ती, जिनके नाम से हस्तिनापुर का नाम चला और इन्होंने ही हस्तिनापुर नगर की स्थापना की। हस्ती के पुत्र हुए विकंटन और विकंटन के पुत्र हुए अजामिदा द्वितीय, जिनके वंशजों ने पांचाल साम्राज्य की स्थापना की। अजामिदा के पुत्र हुए ऋषिन, जो कि एक संत राजा थे।
ऋषिन के पुत्र हुए स्वर्णा द्वितीय और स्वर्णा द्वितीय के पुत्र हुए कुरु द्वितीय। ये वो कुरु हैं जिनके नाम से चंद्रवंश की एक और शाखा पुरुवंश की स्थापना हुई। इन्होंने ही मगध साम्राज्य की भी स्थापना की। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने आपको बताया चंद्रवंश की एक और शाखा भरतवंश के बारे में। हमारे अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे पुरुवंश के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। जल्द ही मिलेंगे आपको फिर से हमारे एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।